नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में खबरें क्या-क्या हैं आज बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले बता देते हैं आज का सुविचार। सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना, जो भी हो मन में वो सपने मत तोड़ना। कदम कदम पर मिलेंगी मुश्किलें आपको, बस सितारे चुनने के लिए जमीन मत छोड़ना। तो चलिए इसी पॉजिटिव नोट के साथ खबरों का रुख कर लेते हैं। पंजाब में प्रदेश इकाई में चल रही कलह के बीच मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह आज पार्टी के बनाए पैनल से दिल्ली में मुलाकात करेंगे और अपनी बात रखेंगे। इससे पहले कल उन्होंने डिनर पर मंत्री, सांसदों और विधायकों से भी मुलाकात की थी। पार्टी के सूत्रों ने बताया है कि समिति से मुलाकात के बाद अमरिंदर सिंह congress के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi के साथ डिजिटल बैठक भी कर सकते हैं। राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता वाली समिति ने पिछले चार दिनों में पंजाब से ताल्लुक रखने वाले सौ से ज्यादा नेताओं से उनकी राय भी ली है। इनमें अधिकतर विधायक हैं। समिति की इस पूरी कवायद से अवगत एक सूत्र ने बताया कि समिति ने सोमवार से बृहस्पतिवार के बीच सौ से ज्यादा नेताओं से संवाद किया। शुक्रवार को मुख्यमंत्री के साथ मुलाकात के बाद संवाद का ये सिलसिला खत्म होगा। इसके बाद समिति जल्द ही congress आलाकमान को अपनी रिपोर्ट भी सौंपेगी। खड़गे के अलावा congress महासचिव और पंजाब प्रभारी हरीश रावत और दिल्ली प्रदेश congress के वरिष्ठ नेता जेपी अग्रवाल इस समिति में शामिल हैं। अमेरिका में नई सरकार के कामकाज संभालने के बाद गुरुवार को पहली बार भारतीय मूल से रिश्ता रखने वाली अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की भारत के प्रधानमंत्री narendra modi से फोन पर बातचीत हुई। राष्ट्रपति जो बाइडन के वैक्सीन मदद ऐलान के बाद हुई इस बातचीत में अमेरिकी उपराष्ट्रपति ने कोरोना हालात से निपटने में भारत की मदद का भरोसा दिया। वहीं पीएम ने अमेरिकी सहायता पर शुक्रिया जताने के साथ ही वैश्विक स्वास्थ्य स्थितियां सुधरने पर कमला हैरिस को भारत आने का न्यौता भी दिया है। प्रधानमंत्री narendra modi ने इस बातचीत के बाद ट्वीट कर कहा कि कोरोना टीकों पर वैश्विक सहायता के अमेरिकी ऐलान में भारत को मिलने वाली मदद पर उन्होंने उपराष्ट्रपति हैरिस को धन्यवाद जताया। साथ ही इस दौरान भारत अमेरिका वैक्सीन साझेदारी को आगे बढ़ाने और कोविड पश्चात दुनिया में वैश्विक स्वास्थ्य और अर्थव्यवस्था सुधार पर भी आपसी सहयोग मजबूत करने पर जोर दिया है। दोनों नेताओं ने कोरोना के खिलाफ आपसी साझेदारी के बीच वैक्सीन सहयोग पर भी चर्चा की। यूपी में कोरोना संक्रमण की पड़ताल के लिए आज से serosurvey शुरू कर दिया जाएगा। serosurvey प्रदेश के सभी पिचहत्तर जिलों में होगा। सर्वे के माध्यम से ये पता लगाया जाएगा कि किस जिले के किस क्षेत्र में कोरोना का कितना संक्रमण फैला और आबादी का कितना हिस्सा संक्रमित हुआ। यही नहीं, इससे ये भी सामने आएगा कि कितने लोगों में कोरोना से लड़ने के लिए एंटीबॉडी बन चुकी है। बीते सोमवार को इसको लेकर cm yogi ने टीम नाइन के साथ एक बैठक की थी। बैठक में serosurvey की तैयारियों का जायजा लिया गया था।
इस दौरान अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने बताया था कि सर्वे को लेकर कार्य योजना तैयार हो चुकी है। सैंपलिंग कर लिंग और आयु सहित विभिन्न मानकों पर सर्वेक्षण की रिपोर्ट तैयार की जाएगी। जिलेवार सर्वे करने वाले कर्मियों का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसके परिणाम जून के अंत तक आने की पूरी संभावना है, जबकि मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना से कुल संक्रमित हुए लोगों, स्वास्थ्य स्वस्थ हुए लोगों, एंटीबॉडी आदि के संबंध में serosurvey कराया जाना बहुत जरूरी है। घरेलू बाजार में शुक्रवार यानी आज 4 जून को भी तेल के दाम बढ़ने जारी हैं। दो दिन बाद आज तेल की कीमतों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। सरकारी तेल कंपनियों द्वारा जारी कीमतों में पेट्रोल में 27 पैसे प्रति लीटर और डीजल में 28 पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया है। इस बढ़ोतरी के साथ ही दिल्ली में पेट्रोल की कीमत चौरानवे दशमलव सात छह रुपये प्रति लीटर हो गई है, जबकि डीजल पचासी दशमलव छह छह रुपये प्रति लीटर पर पहुंच गया है। घरेलू बाजार में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में गुरुवार और बुधवार को कोई बदलाव नहीं किया गया था। इससे पहले 1 जून को पेट्रोल डीजल की कीमतों में उछाल आया था। वहीं मुंबई से सटे थाने में बीती रात दो बड़े हादसे हुए हैं। थाने के बदलापुर में एक कंपनी से गैस लीक होने से आसपास से लोगों में अफरा तफरी का माहौल बन गया। ये गैस 3 किलोमीटर के इलाके तक फैल गई, जिस वजह से लोगों को सांस लेने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा। वहीं थाने के भिवंडी में भीषण आग से 15 कबाड़ गोदाम भी जलकर खाक हो गए। हालांकि अभी तक किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है। थाने नगर निगम ने बताया कि महाराष्ट्र के बदलापुर में गुरुवार रात करीब दस बजकर बाईस मिनट पर एक फैक्ट्री से गैस रिसाव की सूचना मिली थी। क्षेत्र के लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही थी और रात ग्यारह बजकर चौबीस मिनट पर फायर ब्रिगेड ने रिसाव को रोका। स्थिति पर नियंत्रण में है अभी, लेकिन कोई भी अभी तक घायल नहीं हुआ है। तो good morning india में खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन जाते जाते एक बार फिर आपको सुविचार बता देते हैं। मिले ना मिले ये तो किस्मत की बात है, हम कोशिश ही ना करें ये तो गलत बात है। इसीलिए कुछ पाना है तो कोशिश करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो उम्मीद करती हूँ इसी पॉजिटिविटी के साथ आपका पूरा दिन गुजरेगा और लगातार News World India देखते रहिएगा, क्योंकि खबरों का सिलसिला यहाँ कभी नहीं रुकता। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और सभी वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।